नमस्कार दोस्तों, आपका एसटीआर खेती में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम कुछ ऐसे तरीके बताने जा रहे हैं जिसमें आप दो फसलों को एक साथ उगा सकते हैं और दोनों से अच्छी कमाई भी कर सकते हैं और लागत भी आपकी बहुत कम हो जाएगी। तो दोस्तों, एक तरीका जो है जो बहुत से किसान भाई अपनाते हैं कि गन्ने की बुआई करते हैं। कुछ किसान भाई केवल सिंगल गन्ने की बुआई करते हैं, उसके साथ दूसरी फसलें नहीं लेते हैं। लेकिन कुछ किसान भाई ऐसे हैं जो गन्ने की बुआई करते हैं और साथ में दूसरी सहफसली खेती भी कर लेते हैं। यदि आप दूसरी सहफसली खेती कर लेते हैं तो लागत आपकी कोई अतिरिक्त अधिक नहीं होती है और साथ में बेनिफिट आपकी जो दूसरी सहफसली खेती के रूप में कर रहे हैं उससे बेनिफिट मिल जाता है। तो दोस्तों, इसके लिए आप यदि सहफसली खेती करना चाहते हैं तो निर्भर करता है आप कौन सी चीज़ की साथ में सहफसली खेती कर रहे हैं, क्योंकि इस समय यदि मार्च में गन्ना आप बुआई करते हैं तो मार्च में आप सहफसली के रूप में सब्जियों की खेती कर सकते हैं, यानी सब्जियां उगा सकते हैं साथ में और उनसे भी एक्स्ट्रा इनकम कर सकते हैं। और उड़द की खेती या मूंग की खेती भी साथ में कर सकते हैं और कुछ किसान भाई प्याज आदि भी लगाते हैं। तो बहुत से किसान भाई ऐसे हैं कि मिर्च की भी खेती साथ में कर लेते हैं। वो निर्भर आप पर है कि आप सहफसली खेती के रूप में कौन सी फसल लेना चाहते हैं। लेकिन दोस्तों, आज जो हम तरीका बताने जा रहे हैं उसमें से कोई भी आप तरीका अपनाएं, वो एक्स्ट्रा बेनिफिट आप ले सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम जो साथ में सहफसली खेती के लिए बता रहे हैं, तो आप यदि सब्जी वर्गीय सहफसली खेती करते हैं यानी साथ में सब्जियां उगाते हैं तो आपको दो फायदे बड़े अच्छे ढंग से मिल सकते हैं। एक तो दोस्तों, जब आप गन्ने की बुआई करते हैं तो ट्रेंच गन्ने की बुआई करें और ट्रेंच गन्ने से बुआई करते हैं तो तीन से चार फीट के बीच में गैपिंग मिल जाती है, जिसमें दूसरी फसलें आप आसानी से उगा सकते हैं। अब दूसरी फसलें जो आप सब्जी खेती करना चाहते हैं तो सब्जियों के जो पौधे आप लगाएं वो पहले से पौधे तैयार कर लें। साथ में बहुत से किसान भाई बुआई करते हैं, इससे नुकसान दोस्तों एक होता है कि जब आप गन्ने की बुआई करते हैं और साथ में सब्जी की भी बुआई करते हैं तो पौध जमने में गन्ने में भी 20 से 25 दिन लग जाते हैं और सब्जी के पौधे जो अंकुरित होते हैं उसमें भी 20 से 25 दिन का समय लग जाता है। और ख़ास तौर से कुछ किसान भाई हाइब्रिड खेती साथ में हाइब्रिड फसलें उगाते हैं सब्जियों की और कुछ देसी किस्में उगाते हैं। तो हम देसी किस्मों के चयन करने के लिए आपको सुझाव देंगे, क्योंकि यदि आप देसी किस्म का चयन करते हैं तो आपको आगे क्या फ़ायदा होंगे वो भी दोस्तों आज हम आगे आपको बताएंगे। पहले दोस्तों आपको बता दें कि जब आप सब्जी की खेती साथ में करने की ठानी है तो उसमें से आप ककड़ी की खेती कर सकते हैं, खीरे की खेती कर सकते हैं, मूली की खेती कर सकते हैं या लौकी, तरोई, कद्दू आदि की भी साथ में खेती कर सकते हैं। निर्भर आप पर करता है कि आप कौन सी खेती करना चाहते हैं। कुछ किसान भाई भिंडी की भी साथ में सहफसली के रूप में खेती करते हैं। अब दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखना है कि यदि आप सब्जी की खेती करना चाहते हैं तो आपको पौधा जो है पहले से तैयार कर लेना। पहले से यदि आप पौधा तैयार कर लेते हैं, वो चाहे मिर्च के पौधे हों या सब्जियों के पौधे, उससे फ़ायदा ये होगा जब आप गन्ने की बुआई करते हैं तो गन्ने की बुआई करने के बाद जो आप नर्सरी पहले से तैयार कर ली है उनकी साथ में आप रोपाई कर दें। रोपाई करने से पौधा आपका पहले से तैयार होता है, इसलिए वो पहले ही ग्रो करता है। जब तक गन्ने का जमाव होता है तब तक आप जो सब्जी के पौधे पहले से रोपाई कर दिया है वो अच्छे से तैयार हो जाएंगे और अच्छे से ग्रो करना चालू हो जाते हैं। थोड़ी-थोड़ी हल्की-हल्की सिंचाई करने की आवश्यकता बीच में पड़ती है तो आप सिंचाई करते रहें और 20 से 25 दिन के बाद जब गन्ने में भी अतिरिक्त सिंचाई यानी पहले सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है तो उस समय आप पहले सिंचाई करेंगे, तब आपके सब्जियों को भी पहले सिंचाई मिल जाएगी और जो आपके गन्ने की सिंचाई की आवश्यकता है वो भी पूरी हो जाएगी। तो इस प्रकार से एक सिंचाई जो आप गन्ने के लिए करना चाहते हैं साथ में सब्जियों की भी सिंचाई हो जाएगी। और इस समय जब आप पहले सिंचाई करते हैं तो गन्ने में कोई ना कोई कीटनाशक डालते हैं और तब तक आप जो सब्जी के पौधे पहले से रोपाई कर चुके होते हैं उसमें फूल आना चालू हो जाते हैं या फल बनना भी चालू हो जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में उसमें भी कोई ना कोई कीटनाशक डालने की आपको आवश्यकता पड़ जाती है। तो यदि आप कीटनाशक डालते हैं तो जो तना छेदक होते हैं या फल छेदक होते हैं, इसमें एक ही कीटनाशक डाला जा सकता है जो आपके गन्ने को भी फ़ायदा करेगा, यानी गन्ने को भी रोग लगने से बचाव कर पाएगा और जो आप सब्जियों के पौधे लगाए हैं उनमें भी रोग लगने से बचाव हो जाएगा। तो इस प्रकार से एक साथ आप दो फसलें तो उगा सकते हैं और लागत भी आपकी काफ़ी कम हो जाएगी, क्योंकि गन्ने के लिए तो आप दवा डालेंगे, साथ में आप जो पौधे लगा रखें उसमें भी वही दवा काम कर जाएगी और आपको एक्स्ट्रा अलग से खर्चा नहीं करना पड़ेगा। इसके साथ साथ जब आप पहली सिंचाई करते हैं तो उर्वरक बहुत से किसान भाई देते हैं, जैसे एनपीके है या डीएपी है या सिंगल सुपर फास्फेट है, इसको पहली सिंचाई में दे देते हैं। तो यही उर्वरक आप साथ में सब्जी के पौधे जो लगा रखें उनमें भी दे सकते हैं। तो दोनों पौधों को यानी गन्ने को भी साथ में उर्वरक मिल जाएगी और आपके पौधों को भी मिल जाएगी। तो अतिरिक्त आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, अतिरिक्त आपको खर्चा नहीं करना पड़ेगा और दोनों काम एक साथ चल जाएंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों यदि आप गन्ने के साथ सहफसली खेती करते हैं तो आपको दो बहुत बड़े फ़ायदे होते हैं। एक तो आपकी गन्ने की फसल भी अच्छे से तैयार हो जाती है और समय-समय पर जो पानी की आवश्यकता है वो आप सब्जियों के लिए लगाएं या गन्ने के लिए लगाएं, दोनों एक साथ पूरी होती रहती हैं, जिससे पानी की तो बचत होती है, पैसे की भी बचत होती है और आपकी एक्स्ट्रा फसल जो है वो भी तैयार हो जाती है। अब देसी फसल लगाने के लिए दोस्तों हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जब आप सब्जी उगाते हैं तो देखते हैं कि गन्ना जब बड़ा हो जाता है तो उस समय बहुत से सब्जियां जो हैं छिप जाते हैं, जैसे लौकी है, तुरई है, कद्दू है, उनके फल जो हैं वो छिप जाते हैं और ऐसे स्थिति में उनको ढूंढना काफ़ी मुश्किल होता है और कुछ फल पककर तैयार हो जाते हैं। तो जब वो पक जाते हैं तो पकने के बाद यदि आप देसी लगाए हैं तो उनका बीज भी तैयार कर सकते हैं और मार्केट में अगले वर्ष बीज बेच भी सकते हैं, अपने लिए भी यूज कर सकते हैं। यदि आप हाइब्रिड किस्म का चुनाव कर रहे हैं तो वो आपके लिए व्यर्थ में ख़राब चले जाएंगे और उनका आप दोबारा उपयोग नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और ऐसी जानकारी पाने के लिए हमारे साथ बने रहिए। मिलते हैं नई जानकारी में। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद। जय किसान। धन्यवाद।